हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल stockexperts में। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम stockmarket से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पेटीएम कंपनी के शेयर के बारे में। इस कंपनी से रिलेटेड एक बहुत बड़ी अच्छी खबर आ रही है एंड जिसका इफेक्ट हमें मंडे के दिन इसके शेयर प्राइस भी, भी देखने को मिल सकता है। तो वही आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर इसे लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए या आपके जो व्यूज़ है इस स्पेसिफिक कंपनी को लेके, और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स तक शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें। तो आइए अब हम शुरू करते हैं अपने वीडियो के साथ। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, अभी जो पेटीएम का शेयर प्राइस है वो है six eighty six point ninety rupees का। हमें इसमें one point seven five percent की गिरावट देखने को मिली है जब मार्केट क्लोज हो रहा था उस दिन। एंड अगर आप देखेंगे पिछले पाँच दिनों में तो इसमें करीब छः परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। पिछले एक महीनों में अगर आप देखेंगे तो eight point three four percent की ग्रोथ देखने को मिली है। अगर मैं आपको बताऊं कि वेडनेसडे लास्ट मार्केट ऑन था, उसके बाद थर्सडे के दिन जैसा कि आप सब जानते हैं डॉक्टर साहब बाबा डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जयंती थी, उसलिए मार्केट क्लोज था। एंड आज भी गुड फ्राइडे की वजह से मार्केट क्लोज है। तो इस कंपनी में अगर आप वेडनेसडे के दिन देखेंगे एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। पिछले पाँच दिनों में इस कंपनी ने छः परसेंट का ग्रोथ दिया है। पिछले एक महीने की बात करें तो eight point three four percent की ग्रोथ दी। अगर मैं आपको बताऊँ टोटल लास्ट अगर आप देखेंगे दो तीन मंडे एंड ट्यूसडे में इसने सोलह परसेंट की भारी ग्रोथ दिखाई थी एंड उसका भी एक कारण था। अगर आप देखेंगे तो वो टाइम पे इस कंपनी ने बताया था कि इनके जो इन्होंने लोन डिस्ट्रीब्यूशन दिया है वो around three to four hundred percent तक की ग्रोथ उस पर हुई है, जो लेंडिंग इन्होंने की है। एंड इनका जो ट्रांजेक्शन होता है मीन्स यूपीआई थ्रू ट्रांजेक्शन या Paytm QR code scanner through transaction, उसमें भी काफ़ी ग्रोथ देखने को मिली है। एंड अगर आप देखेंगे इन सब के इफेक्ट के बाद ही इसमें काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है हमें। एंड अभी जो करंट में इस कंपनी को लेकर एक न्यूज़ आ रही है वो ये है कि पेटीएम जो है एक ऑफिशियली डिजिटल पेमेंट पार्टनर बन गया है पीएम्स म्यूजियम का। अगर आप देखेंगे तो रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने एक म्यूजियम इनॉग्रेट किया जो कि जितने प्राइम मिनिस्टर अभी तक हुए हैं उन सब के लिए, एंड उसका नाम जो है प्रधानमंत्री संग्रहालय रखा गया है। एंड ये थर्सडे के दिन इनॉग्रेशन हुई थी और इसको बोला जा रहा है P prime minister's museum. And अगर मैं आपको बताऊँ तो ये जो है ट्रिब्यूट है जितने भी अभी तक प्रधानमंत्री हुए हैं हमारे इंडिपेंडेंस इंडिया के बाद से, तब से लेके अभी तक के सारे प्रधानमंत्रियों के लिए ट्रिब्यूट है ये। एंड मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब इनॉग्रेशन हुआ ये म्यूजियम का तो उसके बाद पीएम मोदी जी ने ही पहला टिकट बाय किया और वो भी पेटीएम थ्रू ट्रांजेक्शन की है। एंड अगर आप देखेंगे तो इस म्यूजियम से रिलेटेड जो है पेटीएम के जो स्पोक्स पर्सन थे उन्होंने बताया कि पेटीएम इनके पार्टनर बन गए हैं गे, पेमेंट गेटवे के लिए ईडीसी इलेक्ट्रॉनिक डेटा कैप्चरिंग के लिए एंड क्यूआर कोड पेटीएम के लिए। तो ये सब जो है ये सुपर फास्ट कन्वीनियंस और सिक्योर ट्रांजेक्शन के लिए पेटीएम को इनका पार्टनर बनाया गया है एंड ये जो कि पेटीएम के लिए बहुत अच्छी बात है। अगर आप देखेंगे इससे इनके रेवेन्यू एंड ऑल में भी ग्रोथ देखने को मिलेगा हमें एंड इसका इफेक्ट मंडे के दिन हमें मार्केट में भी ज़रूर देखने को मिलेगा। अगर पेटीएम के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ, इसका आईपीओ आया था एंड आईपीओ का जो बैंड प्राइस रखा गया था 2075 से लेके 2100 के आसपास का कुछ था एंड छः शेयर का लॉट था एक लॉट। एंड अगर आप देखेंगे तो ये आईपीओ आने के बाद से इसमें फर्स्ट डे में ही 30% के आसपास की गिरावट देखी थी एंड उसके बाद से ये कंपनी अराउंड 70% डिप में गया है अभी तक। कंपनी का अगर करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो ये 44,829 करोड़ का है। बुक वैल्यू 96.5 रुपीज़ की है। अगर आप इसका 52 वीक हाई देखें तो 1961 रुपीज़ का, 52 वीक लो 520 रुपीज़ पे गया था। अगर इसका फेस वैल्यू देखेंगे एक रुपए का था। एफआईआई की इसमें होल्डिंग 9.36% की है, प्रमोटर की कोई होल्डिंग नहीं है, शेयर कोई भी प्लेज नहीं है। अगर मैं आपको कुछ चीज़ें और बता देना चाहता हूँ कि जब ये शेयर गिरा था तो इस पे एक कमेंट आया था कि जो अश्नीर ग्रोवर है, आप सब जानते हैं कि ये भारत पे के फाउंडर थे, तो इनका भी यही मौका था कि बोलना था कि आपके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जब ये शेयर 520 540 तक चल रहा था तो उन्होंने बोला था कि पेटीएम का सही टाइम है, बाय कर लो इसे। एंड अगर आप देखेंगे उसके बाद भी ये कंपनी में काफ़ी तेज़ी भी देखने को मिली थी। ये अगर आप, आप इसके बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ पेटीएम के लिए, तो पेटीएम अगर आप देखेंगे एक तरह से ये एक सुपर ऐप ही है। पेटीएम एक सुपर ऐप बोला जा सकता है। अगर हम डेटा की बात करें थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 की, तो कंपनी के पास 333 मिलियन क्लाइंट बेस है, जिसमें से 21 प्लस मिलियन जो लोग हैं वो रजिस्टर्ड है एज अ मर्चेंट, जो ऑफर मीन्स करते हैं payment services and financial services, और उसके बाद जो कन, ये ई कॉमर्स और क्लाउड सर्विसेज भी अवेल करते हैं पेटीएम की। तो इनका अगर आप कस्टमर बेस देखें तो बहुत बड़ा है। अगर इसके रेवेन्यू मॉडल की बात करें तो 70% जो इसका रेवेन्यू है वो पेमेंट सर्विसेज से आता है। जो अगर आपने देखा होगा कि शॉप्स पे जो है इनके एक डिवाइस लगे होते हैं, अगर कोई भी पेमेंट कर रहा है तो वो बताता है कि इतना पेमेंट रिसीव हुआ है अमाउंट का, तो उसके रेंटल से एक सब्सक्रिप्शन रहता है मंथली प्लान का, तो उसके रेंटल से रेवेन्यू आती है इनकी। दूसरा इनका कॉमर्स एंड क्लाउड सर्विसेज से 25% तक का रेवेन्यू आता है। एंड ये जो कॉमर्स और क्लाउड सर्विसेज है जो रेवेन्यू की बात हो रही है वो ये इस तरह से आता है कि एक ये अपने कस्टमर्स को कन्वीनियंस फीस चार्ज करती है एंड मार्केटिंग और एडवर्टीजमेंट फीस चार्ज करती है मर्चेंट को।
बाकी का जो पाँच परसेंट है वो आता है फाइनेंशियल सर्विसेज से, जैसे कि जो सेगमेंट है जैसे कि डिजिटल बैंकिंग, उसके बाद डिजिटल बैंकिंग में पेटीएम वॉलेट, फास्टैग वगैरह, lending, buy buy now pay later and all, उसके बाद वेल्थ मैनेजमेंट, इंश्योरेंस सर्विसेज, ये सबसे बाकी का पाँच परसेंट पैसा आता है। अगर मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये ट्राई कर रहे हैं बैंकिंग लाइसेंस के लिए। अगर ये लाइसेंस इनको मिल जाता है तो इसके बाद ये लेंडिंग शुरू कर सकते हैं, पैसा फाइनेंस करना शुरू कर सकते हैं और उसके बाद इनका रियल में रेवेन्यू सेक्टर मजबूत होगा और इनकी अच्छी खासी रेवेन्यू आएगी। अगर आप देखेंगे इसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा और एक बार जिस दिन इनको लाइसेंस मिल गया उसके बाद भी ये शेयर बहुत ज़्यादा भागेगा। अगर देखें कंपनी अभी के लिए तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, बट आपको एक चीज़ मैं मेंशन कर दूं कि कभी कंपनी लॉस मेकिंग है एंड कंपनी का बिजनेस कितना भी बड़ा हो, अगर वो लॉस मेकिंग कंपनी है तो कोई फ़ायदा नहीं है। कंपनी का अगर दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट दिखा तो सेल्स इनका जो है 921 करोड़ का है, इनको लॉस हुआ है 780 करोड़ का। एंड ये लॉस जो होता है वो इसलिए होता है कि ट्रांजेक्शन पे जो ये कैशबैक एंड ऑल देते हैं उसकी वजह से ये कंपनी को लॉस होता है भारी मात्रा में। उसके बाद अगर मैं आपको बताऊं कि कंपनी का बैलेंस शीट देखेंगे तो शेयर कैपिटल 61 करोड़ का है, रिजर्व इसके पास 6200 करोड़ का है जो कि ईयर ऑन ईयर कम हो रहा है। बोरोइंग इस पे 636 करोड़ की है, अदर लाइबिलिटीज 2520 करोड़ का है, फिक्स्ड एसेट 424 करोड़ का है, 12 करोड़ का लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है एंड investment मार्केट में 1356 करोड़ का इस कंपनी का, अदर एसेट 7626 करोड़ की है। कंपनी का अगर कैश फ्लो देखेंगे 2021 का तो लॉस में रहा है। कंपनी का डेप्टर्स डे देखेंगे तो अभी थोड़ा इंक्रीज हुआ है 51 का। एंड अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में मैंने आपको बता दिया एंड मैंने आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि जब आईपीओ आ रहा था तो वो भी बड़े-बड़े जो शेयर होल्डर्स थे उन्होंने एग्जिट किया था, क्योंकि इस कंपनी में बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स का हाथ था, जैसे कि जैक मा एंड ऑल है, उन सबका हाथ था, तो उन्होंने आईपीओ के टाइम पे अपने शेयर सेल करके उन्होंने एग्जिट कर लिया था कुछ परसेंट तक। अभी भी अगर आप देखेंगे तो इसमें इन्वेस्टमेंट काफ़ी बड़े लोगों का है। बट एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, कंपनी को आगे जाने के लिए इसका प्रॉफिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि विजय शेखर शर्मा जो इसके सीईओ है एंड जो इनके फाउंडर है पेटीएम के, उन्होंने ये भी बोला है कि अगर कंपनी अपना आईपीओ मार्क टच करती है तो वो ईएसओपी के जो इनके शेयर्स है वो अवेल करेंगे। तो ये देखा जाने वाली बात है कि आईपीओ प्राइस तक जाती है कि नहीं। अगर इस शेयर को आगे बढ़ना है तो मेन एम यही होगा कि कंपनी प्रॉफिटेबल बने एंड उसके लिए एक बार इसको बैंकिंग लाइसेंस की ज़रूरत होगी, जिसके बाद से ये कंपनी पैसा लेंड कर पाएगी। अभी ये जो लेंडिंग कर रही है वो इसीलिए कि इनके ऐप पे जो लोग सामान परचेज कर रहे हैं वो मीन्स परचेज अभी कर रहे हैं, बाद में पेमेंट कर रहे हैं, उसी के थ्रू ये लेंडिंग कर रही है एंड उसमें सिर्फ पाँच परसेंट या कुछ परसेंट इनका आता है इनकम। एंड जिस दिन बैंकिंग सर्विस अवेल हो जाएगी एंड ये लोन प्रोवाइड करना शुरू कर देंगे तब इनके इनको इंटरेस्ट तो काफ़ी ज़्यादा पेमेंट आएगा एंड वो टाइम पे कंपनी प्रॉफिट मेकिंग भी होगी धीरे धीरे। और ये देखने वाली बात है। अभी के लिए अगर आप देखेंगे पेटीएम से जितना दूर रहे उतना सही है, और अगर किसी को इन्वेस्ट करना भी है तो खुद से एक बार एनालिसिस कर ले और खुद का डिसीजन ज़रूर ले। हम आपको यही बताना चाहते हैं कि मंडे के दिन जो इसमें तेज़ी देखने को मिलने वाली है हमें, उसका कारण क्या होगा। अगर आप देखें मंडे में, मंडे को इसमें थोड़ी बहुत हमें ग्रीन में देखने को मिलेगा ये शेयर। ये वीडियो के, इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करना चाहूँगा। धन्यवाद।